तो स्टूडेंट्स जिनके मन में ये डाउट है कि हाउसकीपिंग का जॉब एक लो प्रोफाइल जॉब होता है, तो वो इस डाउट को अपने मन से निकाल दे। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Katoch Tubes Hindi चैनल में। मेरा नाम है विशा और आज की इस वीडियो में मैं आप सबके साथ डिस्कस करूंगी उन सब Departments और जॉब्स के बारे में जो कि एक hotel industry हमें प्रोवाइड करती है। यस, कि कौन-कौन से ऐसे Departments हैं और ऐसी कौन-कौन सी जॉब्स हैं जो हम hotel industry में कर सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी को Katoch Tubes वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे चुकी हूँ, जिस पर क्लिक करके आप इसके बारे में और भी डिटेल में इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। इस वीडियो में हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे उन इम्पॉर्टेंट या मेजर Departments के बारे में जो कि जनरली हम hotel management में पढ़ते हैं और जिसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स जॉब करना भी पसंद करते हैं। बट उसके अलावा भी hotel industry में कई ऐसे Departments हैं जिन्हें आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपने hotel management नहीं भी किया है तो कई ऐसे एरियाज़ हैं जिसके थ्रू आप hotel industry में एंटर करके अपना एक अच्छा करियर बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगी फ्रंट ऑफिस डिपार्टमेंट के बारे में। यस, फ्रंट ऑफिस डिपार्टमेंट जैसे कि हम सब जानते ही हैं कि सबसे पहले जब हम होटल में एंटर करते हैं तो जहां पर हम कोई भी बातचीत करने के लिए जाते हैं या जहां से हमें पूरी होटल के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है वो फ्रंट ऑफिस डिपार्टमेंट होता है। फ्रंट ऑफिस डिपार्टमेंट को होटल का नर्वस सिस्टम भी कहा जाता है क्योंकि फ्रंट ऑफिस जो है वो फेस ऑफ द होटल होता है और वहाँ पर हमें सेंट्रलाइज्ड इंफॉर्मेशन दी जाती है। अगर आपको रूम के रेट्स पता करने हैं या आपको किसी और होटल के रिलेटेड अदर सर्विसेज के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो हम फ्रंट ऑफिस में ही जाते हैं। इवन आफ्टर रूम्स बुक करने के बाद या कोई और सर्विस लेने के बाद भी हमें कोई क्वेरी है या हम कुछ एक्स्ट्रा सर्विस चाहते हैं या कुछ भी हमारे साथ दिक्कत परेशानी हुई है तो हम फ्रंट ऑफिस से ही उन चीज़ों के बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके अपनी क्वेरीज को सॉल्व करते हैं। तो इसीलिए फ्रंट ऑफिस को जो है nervous system of the hotel कहा जाता है। तो फ्रंट ऑफिस में जॉब पाने के लिए आपको क्या करना होगा? फ्रंट ऑफिस में जॉब पाने के लिए इट इज़ मैंडेटरी कि आपने hotel management किया हो और उसके अलावा आपके कम्युनिकेशन स्किल बहुत अच्छे होने चाहिए। इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज ही बहुत अच्छी होनी चाहिए, आपकी हिंदी लैंग्वेज भी अच्छी हो सकती है या नॉलेज ऑफ अदर लैंग्वेजेस अगर आपके पास है, अगर आप मल्टीलिंगुअल हैं तो भी आपको फ्रंट ऑफिस में जॉब मिलना बहुत आसान हो जाता है। फ्रंट ऑफिस में जॉब करते करते कुछ स्पेशल स्किल्स जो आपके पास होने चाहिए वो ये रहते हैं कि इस डिपार्टमेंट के बारे में इन डेप्थ और डिटेल नॉलेज आपको हो और आपको कस्टमर से बात करने का तरीका होना चाहिए, उन्हें हैंडल किस तरह से किया जाए। कई बार कस्टमर्स अलग तरह के सवाल करते हैं या वो कुछ झगड़ा हमसे करते हैं या हमसे कुछ अलग तरह के क्वेश्चंस पूछ लेते हैं, तो उन सब सिचुएशंस को आप किस तरह से हैंडल करोगे, इस सब की नॉलेज आपके पास अच्छे से होनी चाहिए, जो कि नो डाउट विद टाइम उस डिपार्टमेंट में काम करते करते आपके पास आ जाएगी। पर लेकिन अगर आप फ्रंट ऑफिस में जॉब करने के बारे में सोच रहे हैं तो कुछ नॉलेज आपको होनी चाहिए, जो कि आपसे इंटरव्यू में भी पूछा जा सकता है, आपको डिफरेंट सिचुएशंस दी जा सकती हैं, इसलिए आपको वहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखना होगा सो that कि आप फ्रंट ऑफिस का जॉब हासिल कर सकें। उसके अलावा जो और डिपार्टमेंट होटल में हैं जहाँ पर आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं, वो होगा हाउस कीपिंग डिपार्टमेंट। तो हाउस कीपिंग डिपार्टमेंट के बारे में सबसे बड़ा मिथ ये बनाया गया है कि वो बस साफ़ सफाई करते हैं, वॉशरूम साफ़ करना, होटल की सफाई करना, यही उनका काम है, जो कि एक फैक्ट भी है, पर लेकिन सिर्फ यही उनका काम है, ये एक मिथ है। हाउस कीपिंग डिपार्टमेंट का काम इससे भी और आगे होता है। हाउस कीपिंग डिपार्टमेंट में भी बहुत सारे लेवल्स होंगे, हर एक लेवल पे इंसान जो है वो अलग तरह का काम करेगा। हाउस कीपिंग डिपार्टमेंट सफाई के अलावा इन बातों का भी ध्यान रखता है कि होटल में अरेंजमेंट्स किस तरह से होंगे, रूम का डेकोरेशन किस तरह से होगा, किस तरह के फ्लावर्स हम वहाँ पे यूज़ करेंगे या किस तरह का रूम डेकोर रहेगा, वॉल कलर्स, वॉल पेंटिंग्स, मतलब डेकोरेशन से रिलेटेड डिसीजंस जो हैं वो भी हाउस कीपिंग डिपार्टमेंट ही लेता है। जैसे कि मान लीजिए आप किसी होटल के हाउस कीपिंग डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं तो साफ़ सफाई ही आपकी वहाँ पे जॉब प्रोफाइल हो ये ज़रूरी नहीं है। हाउस कीपिंग के अंदर भी बहुत सारे सब डिवीजन्स हैं जिसके अंडर आपको काम मिल सकता है और उस काम में आगे बढ़ते बढ़ते आप मैनेजरियल लेवल पर भी पहुँच सकते हैं। तो स्टूडेंट्स जिनके मन में ये डाउट है कि हाउस कीपिंग का जॉब एक लो प्रोफाइल जॉब होता है, तो वो इस डाउट को अपने मन से निकाल दे। नेक्स्ट डिपार्टमेंट जो मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगी वो होगा F and B service department. यहाँ पर एफ एंड बी का मतलब होता है food and beverage service department, जिसके अंदर आपका बार्स आता है, आपके रेस्टोरेंट आते हैं, आपका किचन डिपार्टमेंट आ जाता है। तो अगर आप एक अच्छे बारटेंडर हैं, आपको डिफरेंट टाइप ऑफ ड्रिंक्स बनाना आती हैं और डिफरेंट टाइप ऑफ ट्रिक्स आते हैं बारटेंडिंग के, तो आप बारटेंडिंग का भी जॉब वहाँ पे ऑप्ट इन कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आप एक अच्छे शेफ़ हैं तो आप किचन डिपार्टमेंट में भी जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। फ़र्क सिर्फ इतना ही रहेगा कि आपने अगर कोई स्पेशलाइजेशन कोर्सेज़ किए हैं, मान लीजिए आपने बारटेंडिंग में स्पेशलाइजेशन कोर्स किया है या आपने कन्फेक्शनरी में कोई स्पेशलाइजेशन कोर्स किया है, तो आपको उसके अराउंड एक अच्छा जॉब मिल सकता है। उसके अलावा तो हम hotel management के डिग्री कोर्स में इन सब Departments के बारे में पढ़ते ही हैं, तो आप अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग कोई भी डिपार्टमेंट ज्वाइन कर सकते हैं।
F N B service department में मैं आपको एफ़ एन बी का मतलब तो बता चुकी हूँ और उससे रिलेटेड कुछ जॉब भी बता चुकी हूँ। उसके नेक्स्ट हमारा होता है सर्विस डिपार्टमेंट। तो सर्विस डिपार्टमेंट जो होता है वो ज़्यादातर रेस्टोरेंट्स या रूम सर्विस और इस सबसे रिलेटेड होता है। तो रेस्टोरेंट में जो वेटर्स होते हैं, जो स्टीवर्ड्स होते हैं, वो सब सर्विस डिपार्टमेंट के अंदर आते हैं जो हमें अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। हमें यानी कि कोई भी गेस्ट को, कोई भी कस्टमर को जो सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे वो सर्विस डिपार्टमेंट के अंदर आएगा। तो ये था कुछ मेजर Departments के बारे में जो कि hotel industry में हमें जॉब्स प्रोवाइड कराते हैं। उसके अलावा और भी बहुत सारे Departments हैं जहाँ पर आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि HR department, accounts department, engineering department और सिक्योरिटी डिपार्टमेंट। तो एचआर डिपार्टमेंट में अगर आपने एचआर में अपनी Degree की है या आपने मास्टर्स भी किया है एचआर में, तो आप hotel industry में भी जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं, बिकॉज ऑब्वियसली hotel industry में भी हायरिंग होती है। तो वो हायरिंग कौन करेगा? वो हायरिंग एचआर डिपार्टमेंट यानी कि ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट ही करेगा। इसलिए अगर आप खुद ह्यूमन रिसोर्स बैकग्राउंड से हैं तो आप hotel industry में करियर चाहते हैं तो आप hotel industry को ईजिली ज्वाइन कर सकते हैं। उसके अलावा जैसे कि मैंने कहा इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट, तो अगर आप इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से हैं तो Hotels में भी बड़ी-बड़ी मशीनरीज यूज़ होती हैं जिसकी वेयर एंड टेयर रहता है, जिसके लिए हमें एक अच्छे इंजीनियर्स की ज़रूरत होती है। तो वहाँ पर अगर आपके उस जॉब से रिलेटेड मान लीजिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की ज़रूरत है hotel industry में, तो अगर आप उस बैकग्राउंड से हैं तो आप hotel industry को ज्वाइन कर सकते हैं। उसके अलावा जैसा कि मैंने कहा सिक्योरिटी डिपार्टमेंट, अगर आप उस प्रोफाइल पे ज्वाइन करना चाहते हैं तो एक होटल के अंदर सिक्योरिटी डिपार्टमेंट भी रहता है। उसके अलावा अकाउंट्स डिपार्टमेंट भी होगा जो अकाउंट से रिलेटेड सारी चीज़ों का ध्यान रखेगा। ये Departments जो मैं आपको बता रही हूँ ये सब बैक ऑफिस डिपार्टमेंट होते हैं। एक जैसा कि मैंने आपको बताया था फ्रंट ऑफिस, एक ये वाले जो Departments होते हैं ये रहते हैं बैक ऑफिस Departments. तो आप इन Departments में भी जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब जैसे कि मान लीजिए आप अकाउंट्स डिपार्टमेंट में जॉब करना चाहते हैं तो उसके लिए ये ज़रूरी नहीं है कि आपने hotel management किया ही हो। अगर आप कॉमर्स बैकग्राउंड से हैं, फाइनेंस के बैकग्राउंड से हैं, तो भी आप hotel industry के अकाउंट्स डिपार्टमेंट को ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये तो था कुछ इंपॉर्टेंट Departments के बारे में। अगर आप और भी Departments के बारे में डिटेल में इंफॉर्मेशन चाहते हैं तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके katoch tubes की वेबसाइट का लिंक ओपन करके डिटेल में ये सब इन्फॉर्मेशन पढ़ सकते हैं। So that's all about this video. I hope आप सबको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक और शेयर करें, और अगर आपके कोई भी क्वेश्चंस हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। तब तक के लिए please remember to subscribe to my channel. Thank you.